नमस्कार, मैं हूँ गजानंद वर्मा, कक्षा ग्यारह के लिए, कक्षा बारह के लिए विषय अनिवार्य हिंदी, पुस्तक पीयूष प्रवाह, पाठ चार पाठ चार का पार्ट तीन, पाठ का नाम मानस का हंस, लेखकार अमृतलाल नागर। तो इससे पूर्व इसी पाठ में हम चर्चा कर रहे थे किस प्रकार से राजा भगत ने तुलसीदास जी को रत्नावली के विषय में चर्चा करते हुए बताया कि आपने तो वैरागी धारण कर लिया, वैरागी हो गए, किंतु आपके जाने के पश्चात रत्नावली भी आपसे कम वैरागी नहीं है, अर्थात उन्होंने आपके जाने के पश्चात अपने दिल से आपको नहीं निकाला, अर्थात आ अब भी आप उनके दिल में बसे हुए हो, ऐसा उन्होंने कहा। क्योंकि आपके जाने के पश्चात भी वो आप ही को याद करती रहती है, आप ही को याद करती रहती है, और जो क्रियाकलाप, जो कार्यक्रम था पहले की तरह अभी भी करते हैं, उनको ऐसा लगता है जिस प्रकार से आप उनके पास ही हैं। मन का राम शब्द, मन का राम शब्द राजा की बातों से उपजे संतोष से बीच बीच में फिर बिसने लगा। यहाँ आने पर रत्नावली की देखी हुई एक झलक उनके मन के दृश्य पट पर बार बार आने लगी। इतना सुनने के पश्चात रत्नावली की छवि जब उन्होंने गेट पर आते समय देखी थी, वो छवि उनके दिल और दिमाग में बार बार आने लगी, अर्थात रत्नावली का स्मरण उनके मन में वापस हो गया और रत्नावली को पाने की इच्छा भी उनके मन में हुई। पर्दा दर पर्दा मन में ये इच्छा भी होने लगी कि एक बार उन्हें फिर देखें। मन में इच्छा हुई कि एक बार रत्नावली को मैं देख लूं, बातें करें। मन की गुदगुदाहट से राम सद फिर प्रबल हुआ। वे दूध का गिलास रखकर कुल्ला करने के बहाने उठ पड़े। एक मन कह रहा था चेत, सचेत हो जा, और दूसरा रत्नावली की मनोछवि में निहरने में ही अटका हुआ था। कुल्ला करके दोनों जने जब फिर अपनी अपनी चौकियों पर बैठे तो राजा ने कहा, सीता जी के बिना राम जी कभी सुखी नहीं रह पाई। वो तो चाहते ही थे कि भाई रत्नावली इनके मठ में इनके साथ रहे और साथ रह करके दोनों भक्ति पूजा साथ ही करे, वो बेचारी अकेली परेशान हो रही है, ऐसा चाहते थे राजा भगत। और उन्होंने कई प्रकार की बातें उनके सामने की कि भाई जैसे मान लो सीता जब वनवास में चले जाती है और जब रावण चुरा ले जाता है तो भी क्या है कि राम जी की स्थिति पीछे से ठीक नहीं थी, अर्थात वे भी बहुत दुखी रहे। उन्होंने कई महापुरुषों और कई देव देवताओं के बारे में उदाहरण देकर के समझाया कि देखिए पत्नी के जाने के पश्चात पीछे से पत्नियों की हालत कितनी बुरी हुई, लेकिन वो अंत में जाकर के सारी बातों को काटते हुए कहा अरे भाई, आजकल घोर कलयुग है, अब पहले जैसा ज़माना नहीं रहा और ये आप मानते हैं कि पहले जैसा ज़माना अब नहीं रहा है, बड़ा मुश्किल काम है, ऐसा कह करके वो उनकी मनोधारा को काटते हैं और खुद बहाना बनाते हैं कि मेरे से ज़्यादा बातें नहीं करें। अंत में सोने का वो बहाना बना करके चादर ओढ़ करके सो जाते हैं, किंतु फिर भी रत्नावली उनके स्मरण में, उनके विचारों में बार बार आने लगती है। अब देखिए, चेत और रत्न अपनी अपनी चौकियों पर बैठे तो राजा ने कहा, सीता जी के बिना राम जी कभी सुखी नहीं रह पाए। तुमसे अधिक भला कौन समझ सकता है? तुमने तो सारी रामायण रच डाली। जब रावण उन्हें हर ले गया था, अर्थात सीता को चुरा ले गया था तो भी, और जब उन्होंने उन्हें धोबी की निंदा के कारण वाल्मीकि मुनि के आश्रम भेज दिया तब भी, अर्थात जब रावण चुरा ले गया तब भी राम सुखी नहीं रहे, और जब किसी धोबी ने अपनी पत्नी की निंदा की, उस बात की सूचना जब राम तक पहुँची तो राम ने भी क्या कि सीता को घर से बाहर निकाल दिया, वन में भेज दिया, ऋषि वाल्मीकि के आश्रम में छोड़ दिया, तब भी उनकी स्थिति सीता के बिना बुरी होगी। थी ऐसा उदाहरण देकर के राजा भगत ने तुलसीदास जी को समझाया। अब देखिए, अब बायां अंग जब कट जाए, उन्होंने कहा बायां अंग जब कट जाए तब दायां भला कैसे सुख पा सकता है। तुलसीदास को ये बातें कहीं पर अच्छी लग रही थी और कहीं वे इस ओर से उचटने का प्रबल प्रयत्न भी कर रहे थे। एक तरफ तो उनकी कही हुई बातें उनको अच्छी लग रही थी, दूसरी तरफ से क्या है कि उस बात से हटना चाहते थे, एक तुरंत गति से इन बातों से मैं हट जाऊं क्योंकि इनमें नहीं डूबना चाहता। जब मैं वैरागी बन गया हूं तो मैं वैरागी बन करके ही रहना चाहता हूं। अब देखिए, उचटने का प्रयत्न कर रहे थे। थाली का बैंगन कभी इधर लुढ़कता और कभी उधर। थाली का बैंगन कभी इधर लुढ़कता कभी उधर का शाब्दिक अर्थ हो गया कि उनके मन में विचार आ रहे थे। राजा भगत के कहने पर तुलसीदास जी के मन में विचार आ रहे थे। कभी तो विचार करता है कि रत्नावली को अपने मठ में ही रख लेते हैं, इसको रख लेते हैं और समस्या भी रहती है। दूसरा विचार आ रहा था कि अगर रत्नावली को मठ में रख लेंगे तो जो मैंने वैरागी धारण किया है, जो मैं वैरागी हुआ हूँ, मेरे बारे में लोग क्या-क्या चर्चा करेंगे, मेरे बारे में सोचेंगे अरे पहले तो ये स्वयं गृहस्थी था, उसके पश्चात वैरागी बना, वैरागी के बाद में दोबारा गृहस्थी बन गया, तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। और दूसरा ये विचार उनके मन में आता था कि भाई जब रत्नावली यहाँ आई गई है, ये सारे लोग राजी हैं, तो यहाँ रखने में क्या हर्ज है। और कई बार उनके मन में ये भी विचार आता कि उनके न पाने पर, उनको न पा करके कई बार मैं दुखी भी हो जाता हूँ। तो ये उनके मन में विचार आ रहे थे।
तुलसीदास ने लेटकर चादर तानते हुए राजा की वाग्धारा को आगे बढ़ने से रोकने के लिए कहा। क्या कहा? अच्छा, अब हम विश्राम करेंगे। लेट गए, चद्दर तान ली, चद्दर ओढ़ ली, करवट बदल ली, राम राम भी जपना आरंभ कर दिया, पर रत्नावली उनके मन से न हटी। इच्छा होने लगी कि रत्नावली उनके पास आए, उनसे अपना दुख सुख कहे, मैं राम के लिए तड़पता हूँ, मेरे लिए। उन्होंने राजा भगत की वाग्धारा को समझ करके राजा भगत की बातों को तो विराम दे दिया, लेकिन उसके पश्चात ये विचार करने लगे, उसके पश्चात विचार करने लगे, उनके मन में अनेक प्रकार के विचार उत्पन्न होने लगे। वो रत्नावली को ध्यान से हटाना चाहते हैं, किंतु रत्नावली बार बार उनकी स्मृति पटल पर आती है। और अच्छा, हम विश्राम करेंगे, लेट गए, चद्दर तान ली कि रत्नावली उनके पास आए। उनमें विचार आता है, रत्नावली पास में आए, अपने सुख दुख के बारे में बताए कि मैं रत्नावली मेरे लिए तड़पती और मैं भगवान के लिए इस तरह से क्या है कि मैं उनके साथ में अच्छा नहीं कराऊँ, ये उनके मन में विचार आते हैं। उनसे अपना दुख सुख कहें, मैं राम के लिए तड़पता और मेरे लिए राम जी कदाचित मुझे इसलिए दर्शन नहीं दे रहे कि मैं रत्नावली से निठुराई बरत रहा हूँ, मैं रत्नावली के साथ में धोखा कर रहा हूँ, इसलिए क्या है कि मुझे भगवान नहीं दर्शन दे रहे हैं। मन में विचार उत्पन्न, रख लो अपने पास, उसे संतोष मिलेगा तो कदाचित राम जी भी मेरे प्रति दयालु हो जाएंगे, मैं उसको साथ रखूंगा तो कम से कम भगवान दयालु हो जाएंगे और मुझे दर्शन दे देंगे। ये विचार उनके मन में आते हैं। तुलसी का मन कभी उहापोह में रमता और कभी झटके के साथ उस मोह से अपने को उबार कर राम शब्द में लीन होने का प्रयत्न करता। अर्थात उनके मन में तो कभी राम की बातें मन में आ जाती, तो रत्नावली की बातें उनके दिमाग में चलती, झटके से रत्नावली की बातों को त्याग करके उनका मन तुरंत गति से राम नाम में रम जाता। विचार करता है, ऐसा अगर हो जाएगा, रत्नावली को साथ रख लेंगे तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। और तुलसी मन कभी उहापोह में हो ही जाता है। उन्हें रात में अच्छी नींद न आई। सवेरे पंडित गंगाराम के यहाँ से न्योता आया। सुबह न्योता आया, उन्होंने कहलवाया कि वे नहीं आएंगे। टोडर आए तो उन्होंने भी अपना प्रस्ताव दोहराया, कहा महात्मा जी आप दोनों ही एक दिन मेरी कुटिया पर अवश्य पधारें। उन्होंने कहा अरे भाई महात्मा जी, आप एक दिन दोनों पति पत्नी मेरी कुटिया पर अवश्य पधारें। तुलसीदास को लगा कि राम उनकी परीक्षा लेने के लिए प्रस्ताव टोडर के मुख से कह रहे हैं। उनके मन में विचार आया कि मेरी परीक्षा लेने के लिए ही ये विचार, ये बातें टोडर के मुख से कही जा रही है। वे बोले, विरक्त अब फिर से राग बंधन में नहीं बन सकता। एक बार जब मैंने विरक्ति धारण कर ली है, एक बार जब मैंने क्या कि गृहस्थ को त्याग दिया है, तो मैं दोबारा गृहस्थी जीवन नहीं जीना चाहता, अर्थात मैं अब वैरागी ही रहना चाहता हूं, ऐसा उनके मन में विचार आया। विरक्त अब फिर से राग के बंधनों में नहीं बन सकता, आप उन्हें अब यहीं रहने दे महात्मा जी। उन्होंने कहा महात्मा जी आप रत्नावली को यहीं रहने दे। बात पूरी भी नहीं हो पाई थी कि गोस्वामी जी ने उसे झटके से काट दिया और उत्तेजित स्वर में बोले, क्या तुम चाहते हो कि मैं अपने अथवा अपनी पत्नी के सुख के लिए समाज की आस्था को अधर में ही लटका दूं? ये असंभव है टोडर। क्या तुम चाहते हो लोगों की मेरे ऊपर आस्था है, विश्वास है, क्या मैं लोगों के आस्था, लोगों के विश्वास को मैं खत्म कर दूं? अर्थात मैंने जो वैरागी धारण किया है, मैं वैरागी हूं तो लोग मुझे वैरागी ही समझते हैं, मैंने गृहस्थ को त्याग दिया। अगर मान लीजिए रत्नावली यहाँ रहती है तो लोग हमें गृहस्थी कहेंगे, वैरागी नहीं कहेंगे, तो जो मैंने कुछ किया था उस पूरे पे पानी फिर जाएगा, इसलिए मैं रत्नावली को यहाँ नहीं रख सकता। ऐसे उनके मन में विचार आए। लटका दूं, यह असंभव टोडर। क्षमा करे महात्मा जी, किंतु इससे लोगों की आस्था क्यों बिखरेगी? अब उन्होंने इससे लोगों की आस्था कैसे बिखरेगी? अब क्या है कि अन्य जो महापुरुष हुए जिन्होंने क्या अपनी पत्नी के साथ में रखा, उनके बारे में अब उदाहरण दे दे करके टोडर को समझा रहे। क्या कहा? वल्लभ गोस्वामी की घर गृहस्थी उनके साथ रहती थी, फिर भी उन्होंने मोक्ष प्राप्त किया, मोक्ष लाभ लिया। तुलसी ने मीठी झिड़की देते हुए कहा, तुम समझते क्यों नहीं टोडर, आज का समय वल्लभाचार्य जी के दिनों जैसा नहीं है, कबीर जी वाला भी समय बीत गया। ये घोर कलिकाल है, घोर कलयुग है। नैतिकता का इतना हंस हो गया है कि उसे एक यदि एक स्तर तक उठाए न रखा जाए तो फिर सारा संसार अनैतिकता की लपेट में आए बिना कदापि न रह सकेगा। अर्थात धीरे धीरे समाज के अंदर ये जो कलयुग है इसके अंदर नैतिकता खत्म होती जा रही है। अब जब तक हम इसको निश्चित स्थान तक नहीं रोक पाएंगे तब तक ये ठीक नहीं होगा। धीरे धीरे काम बिगड़ता ही चला जाएगा, क्योंकि नैतिकता पहले की तुलना में बिगड़ गई है। पहले जैसा समय नहीं रहा। उन्होंने कहा वल्लभाचार्य जैसा नहीं रहा, कबीर जैसा नहीं रहा, और जो समय पहले चल रहा था उससे बिल्कुल विपरीत समय रहा है, इसलिए पहले जैसा समय बीत गया है। ये क्या है कि तुलसीदास जी अपने पक्ष में विचार रख रहे हैं कि किसी तरह से मान जाए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि रत्नावली इस मठ में रहे और लोग मेरे बारे में क्या क्या चर्चा करें। उनका मन तो कहता कई बार कि भाई रत्नावली की यहाँ लग रहे दुखी भी हो जाते हैं, फिर भी सोचता है कि जब मैंने वैरागी धारण कर लिया है, जब मैं वैरागी बन ही गया हूँ तो फिर दोबारा मैं दोबारा ये ग्रस्त जीवन में नहीं पड़ना चाहता।
उन्होंने क्या कहा कि टोडर चुप हो गए। राजा भगत ने इस बार तुलसीदास, तुलसी रत्नावली का मेल कराने के लिए पूरा षड्यंत्र रचा था। उन्होंने पंडित गंगाराम, टोडर, यहाँ तक कि कैलाश कवि को भी अपने पक्ष में कर लिया था। गंगाराम आए, उन्होंने कहा, कैलाश है, उन्होंने कहा, मठ में रहने वाले शिष्यों ने भी कहा, माताजी परम विदुषी है, उनके यहाँ रहने से हमारे अध्ययन में बड़ी सहायता मिलेगी। कहने का अर्थ हुआ कि राजा भगत ने पूरा षड्यंत्र रचा था। राजा भगत ने पूरा षड्यंत्र रच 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 करके तैयार किया था कि सारे लोग मिल करके जब तुलसीदास जी को समझाएँगे तो मान जाएँगे और रत्नावली को यहाँ रहने के लिए हम विवश कर देंगे। तो टोडर है या राजा भगत है, कैलाश कवि है, गंगा राम है और मठ में जितने सारे शिष्य हैं सभी ने ऐसा ही कहा कि यहाँ अगर माताजी रहेंगी तो हमारे अध्ययन में आनंद मिलेगा, हमारे अध्ययन में सुधार होगा। इस तरह की बातें वो तुलसीदास जी के सामने करते हैं और ये सारी बातें उन्होंने कही। अब और उन्होंने ये भी कहा कि माताजी बड़ी विदुषी महिला है और इस तरह से माताजी बड़ी विदुषी महिला है और इस तरह से चर्चा करते हुए तुलसीदास जी ने अब माताजी बड़ी विदुषी महिला है, इस प्रकार से वो उनके सामने प्रकट करते हैं। रोक दे एक बार तो। इस प्रकार से वहाँ मठ में रहने वाले शिष्यों ने और राजा भगत ने, टोडर ने, कैलाश कवि ने, गंगाराम ने, सबने क्या कि माता जी के विषय में कहा कि यहाँ रहेगी तो अध्ययन में हमें किसी प्रकार की बाधा नहीं मिलेगी, सहायता मिलेगी। तुलसी सुनते, ऊपर से विरोध भी करते, परंतु उनका मन कहता कि रत्नावली को पास रखकर यदि अपना ध्यान साधो तो अधिक सुगम रहेगा। ऊपर से तो मना करते थे, किंतु मन में विचार उत्पन्न होता था कि रत्नावली को इस मठ में अगर रखेंगे तो उनसे क्या है कि ज़्यादा आनंद आएगा, ज़्यादा मेरा ध्यान यहाँ रहेगा, ऐसा उनका विचार था और ये विचार उनके मन में चल रहा था। वो ऊपर से तो मना करे, किंतु कभी उन्होंने ये कहा कि तुलसी सुनते ऊपर से विरोध भी करते, परंतु उनका मन कहता कि रत्नावली को पास रखकर यदि अपना ध्यान साधो तो अधिक सुगम रहेगा। काम विकार कभी न कभी मुझे सता तो जाता ही है। अर्थात पत्नी के प्रेम में उलझने की मेरे मन में कई बार विचार आ ही जाते हैं। उससे कहीं अच्छा है कि मेरा ये विकार धर्म सम्मत होकर ही शांत रहे, अर्थात अब धर्म के आधार पर ये शांत रहे। मन का हाला डोला उन्हें तरह तरह से मथित करने लगा। मन का हाला डोला, मन में विचार थे, इस कई तरह के विचार आ रहे थे, वो व्यथित करे थे, दुखी करे थे उनके विचार। और एक दिन नाथू, एक दिन नाथू जब उनके बाल बनाने आया तो उसी समय मठ के द्वार पर रत्नावली जी की पालकी भी आ गई थी, क्योंकि वो रत्नावली जी की पालकी उनके मित्र के यहाँ गई हुई थी और पालकी जब वापस आई उस समय क्या कि नथु नापित नथु नाई भी उनके द्वार पर आ गया था। तुलसीदास जी के दाढ़ी मूछ सिर के बाल काटने के लिए, हजामत बनाने के लिए वो पेटी लेकर के वहाँ आ गया था। उसी समय क्या है कि रत्नावली की पालकी भी वहाँ आ गई थी। रत्नावली जी की पालकी से उतरकर रत्नावली जी पालकी से उतरकर ऊपर चली गई। नथु गोसाई जी की सेवा में पहुँचा, उनके चरणों में धोखा देकर चरण स्पर्श किए। उसने अपनी किस्मत से उस्तरा और पत्थर निकालकर, किस्मत में नाई की पेटी निकाल के उसमें उस्तरा निकाला, पत्थर निकाल कर उस्तरे को पहनाना चालू किया। एक भरते ने आकर गोसाई जी को पंडित गंगाराम के घर से माता जी के लौट आने का समाचार दिया। एक नौकर ने आकर के सूचना दी कि पंडित गंगाराम जी के घर से माता जी आ गई है, रत्नावली आ गई है, समाचार दिया। तुलसीदास के चेहरे पर संतोष की आभा चमकी, तुलसीदास जी के चेहरे पर चमक आई। बोले, सरवन सरवन, उनसे बराबर पूछताछ करते रहना, अर्थात वो जो भी खाना चाहे, जो भी उनकी व्यवस्था आप पूछते रहना, उनकी सेवा में कोई कमी ना आए, उनकी सेवा में किसी प्रकार की कमी नहीं आए। इस प्रकार से तुलसीदास जी ने अपने नौकर से कहा कि माता जी जब आई गई है तो उनकी उस सेवा में किसी प्रकार की कमी नहीं रहे, जो भी खाना पीना जो भी कुछ करे उनको करवा दो। इस प्रकार से तुलसीदास जी ने कहा, कमी न आए, उनकी सेवा में कोई कमी न आए। व्रते सरवन के अच्छा महाराज जी, उनका जो नौकर था सरवन, उन्हें कहा अच्छा महाराज जी कहकर जाते ही पानी की कटोरी लेकर गोस्वामी जी के पास आते हुए नाथू बोला, माता जी आ गई सरकार, ये बड़ा शुभ बया। अर्थात वो नत्थु जो नापित उनके पास में आ जाता है और उन्होंने क्या है कि पानी के कटोरी के अंदर पानी डाला और गोस्वामी जी के पास आते ही नत्थु ने कहा, माता जी आ गई सरकार, ये बड़ा अच्छी, ये बहुत अच्छी बात है। तुलसीदास चुप रहे। इतना कहने के पश्चात तुलसीदास चुप रहे। उन्हें भी उन्हें भी उस समय सुख का अनुभव हो रहा था। इतना सुनने के पश्चात तुलसीदास जी को सुख का अनुभव हो रहा था, उनको आनंद की अनुभूति हो रही थी। ये सुनने के पश्चात उनको सुख हो रहा था कि रत्नावली आ गई है। उनके सामने नहीं आए तो कोई बात नहीं, किंतु पत्नी को वहाँ पा करके उनको अच्छा लग रहा था। और उसने एक नौकर ने भी आकर कहा कि माता जी गंगाराम के यहाँ से आ गई है। उसके पश्चात नत्थु ने भी कहा कि माता जी यहाँ अगर आ गई तो बहुत अच्छी बात। इतनी बातें सुनने के पश्चात तुलसीदास जी को आनंद मिला, तुलसीदास जी को अच्छा लगा। तुलसीदास जी को ये बातें सुनने के बाद में अच्छा लग रहा था, उनको संतुष्टि मिल रही थी कि रत्नावली यहाँ आ गई है। ये ऐसा सुनकर के उनको अच्छा लगा। तुलसीदास चुप रहे। उन, उन्हें भी उस समय सुख का अनुभव हो रहा था। उस समय क्या है कि उनको सुख का अनुभव हो रहा था। गोसाई जी की ठोडी को पानी से तर करके मीजते हुए नत्थु ने फिर अपना राग अलापा, अपना राग बोला, ये दुनिया वाले, क्या कहा, ये दुनिया वाले बड़े अजीब होते महाराज, कलयुग में सबका मन काला हो गया है। अर्थात ये दुनिया वाले बड़े अजीब होते महाराज और कलयुग में सबका मन काला हो गया, अर्थात सबका मन काला हो गया है। ये क्या कहा, दुनिया बड़ी अजीब है महाराज और कलयुग के अंदर सबका मन काला हो गया महाराज। इस तरह से क्या है कि उन्होंने तुलसीदास जी को कहा। क्यों कहा? क्योंकि वो नाई की पेटी निकाल करके उस्तरा वगैरह लेकर के जब तैयार हो जाते हैं तो उन्होंने कहा, क्या कहा, ये दुनिया वाले बड़े अजीब होते महाराज, कलयुग में सबका मन काला हो गया। ऐसा उन्होंने तुलसीदास जी से कहा, क्योंकि एक तरफ तो उनकी बड़ाई हो रही थी कि भाई रत्नावली आ गई है, तुलसीदास जी को अच्छा लगा, भरते ने नौकर ने आकर का अच्छा लगा, नाई ने नापित ने कहा, नत्थु नापित ने कहा कि आ गई तो अच्छी बात है, अच्छा लगा। किंतु एक बात उन्होंने बीच में टोकते हुए कही कि ये दुनिया वाले बड़े अजीब होते महाराज, कल युग में सबका मन काला हो गया। ये बातें उन्होंने कही। Thank you, okay bye, बाकी कल।